दोस्तों, ruturaj gaikwad जैसा बदकिस्मत खिलाड़ी शायद ही कोई और होगा। पहले बल्लेबाजी करते हुए एज ए कैप्टन सेंचुरी जड़ने वाले वो CSK के पहले खिलाड़ी बने, बट उनकी टीम को हार झेलनी पड़ी। आप ये जानकर शॉक्ड होंगे कि गायकवाड़ ने 2 आईपीएल सेंचुरीज बनाई हैं और दोनों ही बार उनकी टीम हारी है। खैर, लखनऊ वालों ने तो ये बता दिया कि वो क्यों नवाब है। उन्होंने 211 के टारगेट को नवाबों की तरह चेज कर इतिहास रच दिया। धोनी की बिछाई बिसात भी उनको नहीं रोक पाई। एक अकेले ने Chepauk के पीले समंदर को शांत कर दिया। एक तरह से Chepauk स्टेडियम में जो CSK का घमंड है उसे चकनाचूर कर दिया। दरअसल लखनऊ के कैप्टन राहुल ने टॉस जीतकर CSK को बल्लेबाजी के लिए दावत दी। CSK को जल्द ही डेरिल मिचेल और अजिंक्य रहाणे के रूप में 2 झटके लगे। उसके बाद गायकवाड़ ने अपनी टीम को संभाला और 10 ओवर तक सधी हुई बल्लेबाजी हुई। जब जडेजा आउट हुए तो आता है दुबे का तूफान। गायकवाड़ और शिवम दुबे की जोड़ी ने लखनऊ वालों की खूब कुटाई की। गायकवाड़ ने जहां 60 गेंदों में 108 रनों की शतकीय पारी खेली, तो शिवम दुबे की ये पारी भी किसी शतक से कम नहीं है। खैर, CSK लखनऊ को 211 का टारगेट देने में कामयाब रही, वो भी Chepauk जैसे ग्राउंड में जहां इतने बड़े टोटल को चेज होना संभव माना जाता है। खैर, इतने बड़े टारगेट को चेज करते हुए लखनऊ की शुरुआत बेहद ही खराब रही। क्विंटन डिकॉक शून्य तो KL Rahul 16 run बनाकर आउट हो गए। उसके बाद Marcus Stoinis ने देवदत्त पडिक्कल के सहारे टीम को संभाला और 10 ओवरों तक CSK की तरह सधी हुई बल्लेबाजी की। जब देवदत्त पडिक्कल आउट हुए तो Nicholas pooran को भेजा गया ताकि वो स्टोइनिस को हेल्प कर सके। पूरन ने ऐसा ही किया। उन्होंने 200 प्लस के स्ट्राइक रेट से 15 गेंदों पर 34 रनों की तेज तर्रार इनिंग खेली, जिससे लखनऊ की जीतने की उम्मीदें और ज्यादा बढ़ गईं। लास्ट ओवर में जीत के लिए 17 रन चाहिए थे। Marcus Stoinis ने मुस्तफिजुर रहमान की पहली ही गेंद पीले समंदर में भेजकर 6 रन प्राप्त किए। उसके बाद लगातार 3 गेंदों पर 3 चौके जड़कर अपनी टीम को अनबिलीवेबल जीत दिला दी। ये जीत लखनऊ के लिए ऐतिहासिक है, क्योंकि CSK के होम ग्राउंड पर आज तक इतना बड़ा टारगेट कभी भी चेज नहीं हुआ था। खैर, लखनऊ इस जीत के साथ टॉप 4 में पहुंच गई है, जबकि CSK 5वें नंबर पर खिसक गई है। वैसे ओस CSK की हार का एक बड़ा फैक्टर हो सकता है, जिसके चलते शायद उनके गेंदबाज अपने प्लान को एग्जीक्यूट ना कर पाए हो। बट Marcus Stoinis की सेंचुरी अनबिलीवेबल है। आपको ruturaj gaikwad और Marcus Stoinis में से किसकी सेंचुरी सबसे ज्यादा अच्छी लगी, कमेंट कर जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा।